तो चलिए दोस्तों, 26 जून को बनने वाले haryana current affair की टॉप न्यूज़ हम देख लेते हैं। चार सौ तिरपन नए मामले आए सामने। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या हुई बारह हज़ार चार सौ तिरसठ। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा, जल्द ही नए रोजगार भवन शुरू होंगे और जल्द ही आधुनिक रोजगार पोर्टल भी शुरू किया जाएगा। सभी को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। अब शहर की ब्लू बर्ड झील में औषधीय पौधों के साथ साथ विभिन्न प्रकार के फूलों के पौधे भी लगाए जाएंगे। मुंबई की आधुनिक इलेक्ट्रिक्स बोट को भी लाया जाएगा। ब्लू बर्ड टूरिज्म केंद्र की स्थापना सन उन्नीस सौ पचानवे में बावन एकड़ ज़मीन पर की गई थी। अठारह एकड़ में झील कॉम्प्लेक्स और जंगल एरिया बनाया गया है। इस झील में कई प्रकार के पक्षी भी आते हैं। रोहतक में पंद्रह जुलाई से दौड़ेंगी इको फ्रेंडली सिटी बस सेवा। अब सब्जी बेचने वालों को चिप लगे हुए पहचान पत्र दिए जाएंगे। निगम ने ऐसे उन्नीस सौ तैंतीस स्ट्रीट वेंडर्स को रजिस्टर्ड किया है। इससे लोगों को पता चल पाएगा कि सब्जी बेचने वाले का बैकग्राउंड क्या है। तो चलिए दोस्तों, ये थी आज की टॉप हरियाणा की न्यूज़। अब हम देख लेते हैं कल का क्वेश्चंस। कल हमने आपसे पूछा था, विद्यार्थियों और शिक्षकों के लिए हरियाणा सरकार के उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा किस ऑनलाइन पत्रिका को लॉन्च किया गया था। तो बहुत कम स्टूडेंट ने इसका आंसर दिया है, शायद आप लोगों को नहीं पता था, तो मैं बता दूं इसका आंसर है दृष्टिकोण पत्रिका को लॉन्च किया है। तो चलिए आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। हरियाणा सरकार के द्वारा किस जिले में राष्ट्रीय स्तर का यूनानी सेंटर बनाया जाएगा? तो इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारी वेबसाइट भी जल्दी ही शुरू होने वाली है, फिर आप हमारी वेबसाइट से भी जीके दोहरा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।